Good morning dear students, Saurabh sir की ऑनलाइन संस्कृत क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने कक्षा आठ का जो द्वितीय पाठ अर्थात दूसरा पाठ है आपका चत्वारा पुरुषार्था, उसका तीसरा जो खंड है उसका अध्ययन करेंगे। इससे पहले आपको धर्म के बारे में और दूसरा अर्थ के बारे में बताया जा चुका है। आज तीसरा काम, मनुष्य के चार पुरुषार्थ होते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। धर्म और अर्थ आपको पिछले वीडियो में पढ़ाया जा चुका है। आज काम जो तीसरा अंग है हमारे पुरुषार्थ का, उसका हम अध्ययन करेंगे। तो सभी बच्चे इस बात का ध्यान रखें कि जो भी यहाँ पर उच्चारण किया जाता है इसे भी अच्छी प्रकार से, ठीक है, ठीक प्रकार से आप लोग भी इसका उच्चारण करें, फिर अर्थ देखें, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो है संस्कृत पढ़ने में आपकी गलती नहीं होगी और आपको फिर बहुत अच्छे से पढ़ना भी आ जाएगा। तो देखिए लिखा हुआ है इच्छा कामस्य अपरम नाम। लिखा हुआ है इच्छा, जो हमारी इच्छा होती है, कामस्य माने काम, काम का, अपरम माने दूसरा नाम। तो इच्छा जो है वो काम का दूसरा नाम है। इति शब्देन सर्वविधा इच्छा अभिधीयते। इति शब्देन, इस शब्द से अर्थात काम शब्द से सर्वविधा सभी विधाओं की या सभी प्रकार की जो इच्छाएं हैं, जो सभी प्रकार की जो इच्छाएं हैं, अभिधीयते माने इसके अंतर्गत आती हैं। तो काम इस शब्द के अंतर्गत हमारी सभी इच्छाएं आती हैं। इच्छा सुखस्यैव भवति, इच्छा जो होती है वो सुख की होती है, सुख की इच्छा जो होती है वो सुख की होती है। अतः पुरुषः यद यत संसारिक सुखम इच्छति, अतः माने यदि पुरुष यद यत संसारिक सुखम इच्छति, यदि वह संसारिक सुख की, संसार के सुख की अभिलाषा या इच्छा रखता है, तत् तत् सर्वम कामे अंतर्भवति, वे सभी चीज़ें, वे सभी चीज़ें काम के अंतर्गत आती हैं। अर्थात जो सुख प्राप्त करने की जितनी भी चीज़ें हैं वो सब काम के अंतर्गत आती हैं। कदाचित सबृक्षादीनां शोभां द्रष्टुमिच्छति, कदाचित कभी कभी सह वह वृक्षादीनाम माने वृक्षों की शोभा माने शोभा को दृष्टुम देखकर इच्छत इच्छा करता है। तो कभी वो वृक्षों की शोभा देखने की इच्छा करता है, कामना करता है। कदाचित संगीतम श्रोतुम, कभी वो संगीत सुनता है, गाने सुनता है। कदाचित प्राकृतिकानाम मनोहराणि दृश्यानाम सौंदर्यम दृष्टुम, और कभी कभी प्रकृति के सुंदर दृश्यों को देखता है। कदाचित सुगंधान अघ्रातुम, कभी कभी सूंघने के लिए जो सुगंधित पदार्थ हैं उनको सूंघने की इच्छा करता है। कदाचित सुखदासु शय्यासु शयितुम अभिलषत, कभी कभी सुखदासु माने अच्छी सुख देने वाली सैया माने बिस्तर पर सोने की इच्छा रखता है। काम एव पुरुषम सर्वासु एतासु क्रियासु प्रवर्तयति। काम एव पुरुषम, काम और ये काम एव पुरुष सर्वासु एतासु क्रियासु प्रवर्तयति। काम की ये जो सभी इच्छाएं हैं वो पुरुषों की सभी क्रियाओं में आती हैं। तो पुरुषों की ये जो इच्छाएं हैं वो सब काम के के द्वारा प्रवर्तयति आती हैं। यदि सम्यक अर्जितेन धनेन एतत् अनुभूताम तर्हि वरम। यदि सम्यक अर्जितेन धनेन, यदि धन को भली प्रकार से अर्जित किया जाए, प्राप्त किया जाए, तो एतत् अनुभूताम तर्हि वरम, तो ऐसा अनुभव किया जाना चाहिए, तर्हि वरम वही श्रेष्ठ है। यदि धन को अच्छी प्रकार से, भली प्रकार से अर्जित किया जाए तो ऐसा अनुभव किया जाना चाहिए, तर्हि वरम, तो ही वह श्रेष्ठ है। वरम माने श्रेष्ठ, तर्हि माने तो। तो इस तरीके से आपका जो ये स्टेंजा था वो समाप्त हो चुका है। सभी बच्चे इसे ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। That's all, thank you.